हर हर महादेव, श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Shiv Puran पर। 17 तारीख से श्राद्ध पक्ष शुरू हो रहा है जो 2 अक्टूबर तक चलेगा। इन दिनों हम पितरों को खुश करने के लिए और उनका आशीर्वाद पाने के लिए श्राद्ध, तर्पण और ब्राह्मण भोजन वगैरह करते हैं। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ब्राह्मण भोजन करते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना है। अगर हम इन बातों का ध्यान नहीं रखेंगे तो हमारे पितर हमें बददुआ देकर चले जाएंगे। ब्राह्मण भोजन में तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी होती हैं, वो है खीर, उड़द की दाल का भोजन या तुरई की कोई सब्ज़ी वगैरह बनानी या भजिए बना सकते हो। दूध का भोजन आहूतों के हिस्से में चला जाता है, उड़द की दाल का बनाया हुआ भोजन प्रेतों के हिस्से में चला जाता है और तुरई की सब्ज़ी या भजिए वगैरह जो भी हम बनाते हैं उसका हिस्सा हमारे पितरों के हिस्से में जाता है। इसलिए श्राद्ध पक्ष के भोजन में इन तीनों चीज़ों का होना बहुत अनिवार्य है। हमारे पुराणों में इस बात का विशेष तौर पर वर्णन मिलता है कि कभी भूल कर भी श्राद्ध के खाने में कुमड़ा, जिसका पेठा बनता है, ना तो उसकी सब्जी बनानी है और ना ही उसकी मिठाई श्राद्ध के खाने में परोसनी है। और दूसरी सब्जी है पत्ता गोभी, जिसको बंद गोभी भी कहते हैं, इसको भी श्राद्ध के खाने में बिल्कुल भूल कर भी नहीं बनाना। ब्राह्मण की थाली में नमक और अचार भी नहीं रखना। अक्सर लोगों को आदत होती है कि थोड़ा सा नमक थाली में रख देते हैं, लेकिन ये गलती नहीं करनी। श्राद्ध के खाने में सबसे ज़रूरी है खीर, लेकिन खीर गाय के दूध से ही बननी चाहिए। कभी भी भैंस के दूध से खीर नहीं बनानी चाहिए। मैंने भी बहुत बार भैंस के दूध से ही खीर बनाई है, क्योंकि हमें इस चीज़ का ज्ञान ही नहीं। भैंस जमराज की सवारी होती है, इसलिए भैंस के दूध का उपयोग श्राद्ध के खाने में भूल कर भी ना करें, वरना परेशानियों का सामना करना ही पड़ेगा। बाजार से बनी मावे की मिठाई का उपयोग भी श्राद्ध के खाने में ना करें, क्योंकि वो भी भैंस के दूध से ही बनता है। घर में हलवा बना लो, बेसन की बर्फ़ी बना लो, नारियल की कोई मिठाई बना लो, इमरती बना लो, पुए बना लो, कोई भी चीज़ अगर आप मिठाई बनाना चाहते हो तो इन चीज़ों की बनाएं या गाय के दूध का मावा ही उसमें यूज़ करना है। लेकिन बाज़ार की मिठाई या भैंस के दूध की कोई भी खीर वगैरह या मिठाई हमें श्राद्ध के भोजन में नहीं परोसनी। दोस्तों, हम श्राद्ध पक्ष में पितरों को खुश करने का प्रयास करते हैं ताकि हमें उनका आशीर्वाद मिल सके। हम तो अच्छा काम करते हैं, लेकिन हमसे अज्ञानतावश कुछ भूलें हो जाती हैं जिसके कारण पितरों का आशीर्वाद हमें नहीं मिलता, उल्टा उसका गलती का खामियाजा हमें भुगतना ही पड़ता है। इसलिए हमने ये गलती नहीं करनी और इन बातों का विशेष ध्यान रखना है ताकि हमारे पितर हमारे घर से खुश होकर हमें आशीर्वाद देकर जाएं। आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलती हूँ अगले वीडियो के साथ। हर हर महादेव।